हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप ये इस किट का वायरिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये किट जो है 45 वाट इन्वर्टर का है, जो कि ये बहुत सारे छोटा जो इन्वर्टर होता है जिसमें सी एफ एल एक लगा होता है और एक एल ई डी लगा होता है, वो मार्केट में बहुत पॉपुलर अभी है। और इस उसमें सिर्फ यही बोर्ड रहता है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे 45 वाट भी लिखा हुआ है, 45 वाट सी एफ एल यहाँ पे इन्वर्टर लिखा हुआ है। तो दोस्तों, इसका वीडियो आपको वायरिंग का वीडियो बहुत कम मिलेगा या शायद मिलेगा ही नहीं, इसलिए मैं आपको ये इस किट का वायरिंग A to Z करके बताऊंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें जान लेते हैं कि कौन सा पिन का क्या काम है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे ये यहाँ पे जैक है और यहाँ पे और एक यहाँ पे, मात्र इसमें तीन जैक है। तो सबसे पहले यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये दोस्तों ये बैटरी का है, यहाँ पे लिखा है, देख सकते हैं बी प्लस। तो यहाँ पे बैटरी का जो यहाँ पे ये देख सकते हैं दोनों टर्मिनल। तो यहाँ पे बैटरी का जो होता है, सिंपली यहाँ से एक जंपर लगाया गया है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके अंदर लगाया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं अंदर में है। तो यहाँ से एक जंपर लगा के यहाँ पे लाकर डायरेक्ट यहाँ पे अगर सॉकेट है तो सॉकेट लगा सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट यहाँ पे सोल्डिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इसका माइनस है, तो ये हमारा बैटरी का हो जाएगा। और यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था एक छोटा सा सॉकेट का है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। ये वाला जो दोस्तों ये हमारा ऑन ऑफ का स्विच का हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ऐसा कुछ लगेगा ये ऑन ऑफ स्विच। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ जो तीन है ये पावर सप्लाई होगा। जब इसमें अगर हम बिजली से सप्लाई अगर इसमें देंगे तो हमारा जो इन्वर्टर चालू रहेगा वो बंद हो जाएगा और बैटरी को चार्ज करने स्टार्ट कर देगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो यहाँ पे आधा वाला इतना हिस्सा आपको इन्वर्टर का हो जाएगा और इतना चार्जिंग का हो जाएगा। तो चलिए हम इसमें वायरिंग करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें बैटरी का जो होगा दोस्तों, बैटरी का जो पिन आता है सॉकेट, जो कि ये सिंपली ये ये 12 वोल्ट का बैटरी इसमें लगा होता है लाइट में, देख सकते हैं लुमिनियस का है 12 वोल्ट का। तो इसका कनेक्शन करने के लिए डायरेक्टली इसमें हम यहाँ पे बैटरी का जो ये सॉकेट आता है वो हम इसमें सोल्डिंग कर देंगे। तो ध्यान रहे दोस्तों कि यहाँ पे आपको Minus Plus का ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे करना क्या है कि मान लीजिए अगर यहाँ पे बैटरी का नहीं लिखा हुआ है तो अगर हम प्लस को पता करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ दो ट्रांजिस्टर यहाँ पे मॉसफेट लगे होंगे वहाँ पे एक ट्रांसफार्मर होगा। ये सेम टू सेम जो मैंने एक इन्वर्टर बनाया था वैसा ही होगा इसमें, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे इन्वर्टर में कनेक्शन होता है ठीक उसी तरह से यहाँ पे होता है। तो जैसा कि ट्रांसफार्मर वाले के बीच में प्लस होता है तो यहाँ पे ये ट्रांसफार्मर के बीच वाले में प्लस है, तो प्लस में यहाँ जंपर लगा के यहाँ पे इसका प्लस होगा। तो प्लस ये वाला हो गया तो और ये वाला माइनस हो गया, ठीक है दोस्तों। तो माइनस का इसमें कनेक्शन कर लेते हैं और यहाँ पे हम प्लस का कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मेरा हो गया, देख सकते हैं ये मेरा बैटरी का हो गया, ये बैटरी का हो गया दोस्तों। अब हम इसमें होल्डर का कनेक्शन करेंगे जो कि हमारा आउटपुट पावर सप्लाई होगा 220 वोल्ट। तो यहाँ पे जो मैंने बताया था आपको, देख सकते हैं तीन पोल है यहाँ पे जो कि रिले काम करता है। जब अगर हम इसमें बिजली से सप्लाई देंगे तो ये हमारा इन्वर्टर को बंद करके सिर्फ चार्जिंग यहाँ पे चालू रहेगा जो कि बैटरी चार्ज करेगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम यहाँ करेंगे क्या कि यहाँ पर जो तीन देख रहे हैं आप, एक दो तीन, तो बीच वाले में हम एक को जोड़ देंगे जो कि हमारा होल्डर रहेगा आउटपुट के लिए, ठीक है दोस्तों। और एक को हम यहाँ पे और फिर एक साइड वाले को दाहिने वाले पिन में हम कनेक्शन कर देंगे। ये हमारा इन्वर्टर का 220 वोल्ट आउटपुट सप्लाई मिल गया। तो दोस्तों यहाँ पे हम बैटरी से इनपुट देंगे तो ये हमारा इसमें हमारा 220 वोल्ट सप्लाई दे देगा। अब हम इसमें जो बिजली का सप्लाई होता है जिसे हम बैटरी चार्ज करेंगे उसका कनेक्शन करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो देख सकते हैं दोनों टर्मिनल के मिडिल वाला छोड़ के दोनों साइड में कनेक्शन कर लेना है कुछ इस तरीक़ा से, जैसे कि आप, आप देख सकते हो। बीच वाले में कनेक्शन नहीं करना है, यहाँ पे बीच वाले में कनेक्शन नहीं करना है, दोनों साइड वाले में करना है। बीच वाला सिर्फ आउटपुट होगा जो कि यहाँ पे हमारा होल्डर है। तो ये हमारा दोस्तों हो गया यहाँ पे। और यहाँ पे जो देख सकते हैं छोटा सा सॉकेट लगा हुआ है, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये स्विच का है। तो सिंपली हम यहाँ पे स्विच लगा देंगे। अगर आपको स्विच पास नहीं तो यहाँ पे डायरेक्ट इसको जंपर से शॉर्ट कर सकते हो। यहाँ पे इसको हम लगा लेते हैं स्विच को, ठीक है दोस्तों। अब हम इसमें एक एलईडी लगा लेते हैं।
फिर हम इसको चेक करते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे स्विच को ऑफ कर लेते हैं और यहाँ पे हम प्लस को प्लस में डाल देंगे और माइनस को माइनस में डाल देंगे। ध्यान रहे दोस्तों कि ये हमेशा सीधा होना चाहिए। सारे कनेक्शन के बाद फिर से पहले आपको सप्लाई देने से पहले इसको चेक कर लेना है, ठीक है दोस्तों। और ध्यान रहे दोस्तों, अगर इसमें आप सप्लाई देते हो और यहाँ पे स्विच ऑन करते हो तो इस पर आप टच ना हो, क्योंकि यहाँ पे आपको करंट भी लग सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा, यहाँ पे देख सकते हैं यह मेरे पे एलईडी है और यहाँ पे हम स्विच को ऑन करते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा ग्लो कर रहा है। अब हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं बिजली से, तो डायरेक्ट ये बल्ब बंद हो जाएगा और यहाँ पे ये जो है बैटरी चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसा कि अभी देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसमें पावर सप्लाई देते ही इसका लाइट बंद हो गया। अब ये इन्वर्टर से, और दोस्तों इसमें इंडिकेट भी करता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एलईडी तीन लगा होता है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो तीन एलईडी लगा है। यहाँ पे ये इन्वर्टर का है और जब हम इसमें सप्लाई देंगे तो यहाँ पे आपको येलो टाइप का एक ग्रीन का यहाँ पे ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगा और ये शायद ओवरलोड का है, ठीक है दोस्तों। ये बीच वाला मैंने अब पावर सप्लाई काट दिया है, तो यहाँ पे मेरा ये आउटपुट एलईडी ग्लो कर रहा है। और फिर हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं बिजली से, तो ये हमारा इन्वर्टर बंद हो जाता है और डायरेक्ट ये बिजली से हो जाता है और यहाँ पे बंद हो जाएगा और यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे बैटरी जो होता है ये चार्ज करना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीक़ा से आप इसका कनेक्शन कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।